हलो दोस्तो आज के वीडियो बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक में होगा यह मार्केट डीप मार्केट में आप किस तरह से अपना पॉटफोलियो को मेनेज कर सकते हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अगर अपने मेरे चैनल को इतक सब्सक्राइब नहीं क बट अब आप यहां पर देखेंगे तो आपको नज़र आगा 27% 20% 21% जो कभी इतना स्ट्रॉंग टोकन्स है लेकिन यह अचानक से पॉल कर रहा है क्योंकि देखें बीटकोइन क्या होता है कि बीटकोइन को सारा चीज फॉलो अप होता है कि बीटकोइन अगर गिरता है तो उसके हिसाब से सारा टॉकन्स भी गिरते हैं ठीक है बट बगर देखें बीटकोइन अगर 8% 10% गिरा तो बाकी उससे ज्यादा ही गिरेंगे तो यह होता है मार्केट क्रेश होता है तो इसी तरह से क्रेश होता है कि वो कहीं नीचे रुकने का नामीन लेता है कि कब कहां जिलता है वह 2-3 support को भी तोड़के नीचे चला जाता है तो ऐसा हाल रहता है इसे market में यही बात है तो इस तरह का जब्ही भी market होता है तो आपको किस तरह से अपना portfolio manage करना है अगर आप crypto market invest करते हो तो आपको कि अगर आप यहां पर देखेंगे बिटकोइन का मुझा चार्ट देख रहें बिटकोइन का चार्ट अगर यहां पर वन डे का फॉर डे का देता हूं तो ज्यादा आसान होगा थोड़ा से वीडियो थोड़ा से लंबी हो जाएगी बट सोरी दोस्तों बट क्योंकि इसमें य कि यहां पर जब चैसे फॉल किया हमें लग लग रहा था कि यह support लेगा यहां पर बट नहीं उसने एक पहले positive not एक positive से जिए फियर है कि पहले से गीर रहा है और all up नहीं होता है कि अगर निकलना है तो चलिए ठीक अगर आप पूरा मान लिए कि आपका लोस हो अब आपको अच्छा लगता है तो बहुत अच्छी बात है तो यहां पर निकल जाते हैं यहां पर जाएगा फिर उपर जा सकता है पर सपोर्ट को जैसे इतने तोड़ा और निचे अगर अगर नॉर्मली मार्केट अगर अच्छा रहता तो यह अराम से यहां से एक सपोर्ट लेगा कि निकल सकता था बट मार्केट का जो सेंटीमेंट बहुत ज्यादा खराब है तो जिसके कारण अभी आपको इतना बड़ा डं मार्केट जिस तरह से रियट कर रहा यहां पर अब सब धरे हुए है कि मार्केट अब क्या करेंगा अब यह तो केवल बीट कोईन का लिए कि अगर आप कोई बी अल्ट कोई देखेंगे यहां पर देखें इतिरियम देख लिए बीन भी देख लिए ठीके सोलाना एक सारपी टेरा यह सब देखें कितना ज्यादा फॉल हुआ है यह सब में हची दे वो चीजा हमेशा हर इंवेस्टर को कभी-ना-कभी अपना लाइफ में यह चीज फेज करता है जब न चाहिसे हूत है यहां सनते हैं ठीक है लेकिन आप अपना बेकइब पैसा जो हों है जिसको आप करने के लिए जिए होता कि हैसा और इसको छ closing क्रेंगे अंगर क्व आपको यहां से 20-30 दिन तक अगर in case अगर यहां से अगर recover होता है तो आपको 20-30 दिन तो लगे गई इसको recover होने में यहां तक का तो इसलिए ऐसा जगा में जब जब भी ऐसा कुछ होता है market ऐसा fall होता है तो आपको हमेशा आपको फंड होना चाहिए कि आप इसको यहां पे at least इस आपको profit in future जल्दी हो क्योंकि आपको पता है कि market गीरा है तो उपर जाए गई यह है यह तो market का rule है अब कितना गीरेगा यह इसके उपर है सो आपको हमेशा इसको balance करने के लिए पास fund होना चाहिए कि आप यहां पर buy करें तागी इस यहां तो नहीं क्योंकि अभी market अभी स्टेबल नहीं है तो आपको यहां पर बिल्कुल तो इसलिए आप थोड़ा सभी हैं पर ध्यान रखिए हम आपको bitcoin में इसलिए expand कर रहें क्योंकि bitcoin का ही सारा चीज रिप्लिकेट होगा अगर bitcoin उपर जाने लग जाएगा तो बाकी सब भी अपने उपर आने लग जाएंगे तो देखिए meme coins अगर देखेंगे तो सुचिए 24% टोटल 40% साथ दिन में गिर चुका है तो सुचि यह one of the best token आपको माना जा रहा था 2000 21 में बट अभी देखिए क्या हाल है इसका तो यही होता है कि crypto market जो है बहुत ही अगर वो 100% उपर जा सकती है तो 100% निचे भी एक दिन में आ सकती है यह होता है तो आपको mentally पहले ही सब प्रिपेर होना चाहिए अगर आप इसा प्रैसे डाल रहे तो वह सोचिए कि कि हतम होगी है तो आप परहिसान हो जाए कि भाई इतना जदा market गिर है पोर्टफोलियो जैसा हुआ हमारा भी पोर्टफोलियो वह बहुत यही हाल में बट अभी बेक अप करने के लिए उसमें ह कऱू अभी यहां से उपर जाएगा हमारा रेडिंग के पर से था कि हम यहां पर कर सकते हैं अब यहां यह द्सłby Landing को क्रूस करता आसपस यह लाट कर नीचे जाएगा तो बगला अगला तीन मैना उपर हो जाएगा यह होता है मार्केट ठीक है तो आपको इसलिए हमेंसे मेंड़ा कि अगर साल को एह सेक्ट को मार्केट से सीख्णा हो जा यहाते है क्योंकि हम ना Plenos करतें कि मिस ना कर जा मपोचनेटि में आपको फाकेट में जौनटें हो तो पोई भायती मार्केट में अपका वाईपोड्फोल्योक्षू क्या रहेगा यही बात होता है difference कि जो इसमें पैसा कमाते हैं वो पैसंस का है सारा गेम यहां पैसंस का है कि आप की इस तरह से market को respect कीजिए market को कि ठीक है तुम भाई नीचे जा रहा है कोई बात नहीं तुम मेरा अगर आप मान के चलिए यह कुछ दिन हो गया है और यहां से उपर जाने वाला है तो अगर यहां से यहां का profit देखेंगे 20% का है यहां से यहां 20% का है लेकिन और positive profit है पॉजिटिव में जाएगा वह पॉजिटिव है तो आप सोची कि कि आपको कितना profit मिल सकता है तो आपको profit अगर कमाना आए तो अभी मान किजिए आपको जो भी आपका portfolio है तो अगर यहां से यहां तक आता है तो आपको profit कमाने में पहले 10% का वेट करना पड़ेगा उसके बाद आपको अराम से यहां से अगर count करेंगे इस जगह से तो आपको असपास 8 से 10% का यहां भी profit मिल रहा है यहां से यहां तक तो वही होता है अगर अभी यहां पर इसको average करते हो amount को कोई भी amount को अगर आप एवरेज करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है तो वही है कि आपको यह long term में आपको अच्छा का से return दे सकता है कोई भीट करना कि deep market में सबसे मज़ा आता है कि आपक मार्केट को एक बार एक नया मूग आएगा जरूर आएगा आज नहीं तो कल वह आएगा बट टाइम लगेगा मूग होने में तो आपको धेरे-धेरे सारे जितने भी आपका पॉटफोलियो सब में आपको धेरे-धेरे डालते रहना है अभी मीम टोकेंस को थोड़ा साथ दूर रखिए जितने भी अल्ट कोईन है आपके पास मान के चलिए आपका जो टॉट फिप्टी से अगर जितना भी इन्वेस्ट किया है टॉट फिप्ट किसी को देख लेते मान के चलिए कोई भी में टोकान कीश्व देख लेते किस्व इन्व कुछ देख लेते क्या हाल है उसका किसी लोगा तो वही हाल होता है थर्टी परसंट का मूव तो थर्टी परसंट मलब आप समझ देखिए साथ दिन में यह वो जो अपना जितना रिकवर नहीं कि उससे जटो ज्यादा है फोल के देखिए यहां तक तो उसको पोजिशन था कि यहां से रिकवर करना यहां से जब फोल हुआ लिऑ कि कहां से कहां चला गया तो यह हूता है मिम टॉक्न को थोड़ा साथा म्यरकिया आपको पहले इसको और अभी तोकेंस को यहां सबचना चल रहा था और कहां से यहां पर देख सकते कितने बड़े बड़े फॉल्स हुए तो यह अभी यहां पर एंट्री करने का मौका है कि एक बार करें यह प्रोजेक्ट सब्सक्राइब तो कुछ नहीं होने वाला है इनमें अच्छा खासा गेन हो गई फ्यूँचर में तो यही बात सब अगर आप इसको कंसिडर करते हैं कि इस तरह का जो मार्केट में आप कैसा है वीट या या पिशीक नहीं होना कि पैनिक की pandemic की तो अगर इसका टार्गेट आपको 20 या 30 रुपया है तो छोड़ दिए उसको जो होगा भाई होने दो ठीक अगर लोंग टर्म के लिए रखें अगर सोट टर्म के लिए बिल्कुल आराम से एंट्री मार सकते हैं अगर यह आराम से यहां से 13-14 रुपय जाता है तो अच्छा- प्रदाने का बिल्कुल बात नहीं होता है कि अगर मार्केट नीचे आता है तो उपर बजाता है यह हो सकते कि आपने भूल से यहां पे बेचने भूल गए यह सेल करने भूल गए आसपास यहां पर वो अलग बात होती है ठीक है बट अगर आप मेंटल में अपना दिमाग म यह रखे कि मेरा टार्गेट यह है तो वो टार्गेट को आने दिजिए और जरूर आएगा आज नहीं तो कल जरूर आएगा बट इस तरह का मार्केट वाको अपर्चुरिटी कैसे डूड़ना है यह आपको देखना है तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही उम्मीद कर वीडियो से कुछ इन्फोर्मेशन मिला होगा अपना खुद कभी रिसर्च कीजिए कुछ भी आपको डाउट होगा या कुछ भी सवाल होगा आप नीचे कमेंट बॉक्स में बिल्कुल कमेंट कर सकते हैं और हमारा टेली करम चैनल है वहाँ पर भी आप आके जुड़ सकते तो चलिए मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाग